Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जीएस पेपर वन में एक सेक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकता है, पिछली बार पूछा गया यहाँ से। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार के योगदान की विवेचना करिए, ये क्वेश्चंस था। इससे पहले वाली वीडियो में हमने देखा था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में वीर कुंवर सिंह की जो भूमिका रही उसके बारे में हमने देखा था। तो एक क्वेश्चन तो वो इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ ये दोनों में से कोई एक चांसेस है कि इस बार पूछा जाएगा। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार के क्या-क्या योगदान रहे, इस वीडियो में हम लोग पूरे अच्छे तरीके से आंसर राइटिंग करने वाले हैं। तो इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिए और अगर आपने इससे पहले के बाकी के वीडियोस को नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, वहाँ पे सारी वीडियो आपको एक साथ मिल जाएगी और अपने अकॉर्डिंग आप वीडियो को देख सकते हैं। और जिनका हिस्ट्री ऑप्शनल है उनके लिए भी हमारा प्लेलिस्ट रेडी हो चुका है, तो आप हिस्ट्री ऑप्शनल वाले भी प्लेलिस्ट को चेक किया करें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन आपका यही है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार के योगदान की विवेचना करना है। अ, शायद ये तिरसठवीं में पूछा गया था, तो चांसेस है कि इस बार पूछा जाए। तो अच्छे तरीके से इसको समझिए कैसे लिखना है। मैंने अलग-अलग सोर्सेज से इसको पढ़ करके अपने अकॉर्डिंग लिखने की कोशिश की है, जो भी मुझे समझ में आया। तो आप लोग एंड तक देखिएगा और बताइएगा कि अड़तीस में से कितना स्कोर आप हमारे इस आंसर राइटिंग के लिए देंगे, ठीक है। और जो लोग पहली बार आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बस इस तरह से लिखिए, समझिए और अपने से लिखने की कोशिश करिए, धीरे-धीरे इंप्रूवमेंट होगा। लेकिन जो लोग एक्सपर्ट हैं, जो लोग दो तीन बार मेंस दे चुके हैं, तो आप लोग ज़रूर अच्छे तरीके से एनालाइज किया करें, क्या कमियां हैं आप ज़रूर बताया करें कि हाँ यहाँ, यहाँ पे ये पॉइंट्स मिस्टेक था या फिर आपको ये सुधारने की ज़रूरत है, ताकि हम सुधार कर सकें, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बढ़ते हम लोग आंसर की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह, जो कि स्टार्ट कहाँ से हुआ। देखिए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह औपनिवेशिक सत्ता के विरुद्ध स्वतंत्रता की पहला विद्रोह था। स्वतंत्रता के लिए, भारत के स्वतंत्रता के लिए पहला विद्रोह था। अठारह सौ सत्तावन का भारतीय विद्रोह, जिसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम या फिर इसको सिपाही विद्रोह या फिर राष्ट्रीय विद्रोह के नाम से जाना जाता है। इस विद्रोह में भारतीयों ने ब्रिटिश साम्राज्य की नींव हिला दी थी। यानी इस विद्रोह के अंतर्गत जितने भी क्रांतिकारियों ने भाग लिया था, उन्होंने इतना मतलब कह सकते हैं ना कि ब्रिटिश के नाक में दम करना, वो एक तरह से कर रखा था। और इस विद्रोह में भारतीयों ने ब्रिटिश साम्राज्य की नींव को हिलाकर रख दिया था। यह विद्रोह भारत में आ-, दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से शुरू हुआ था और जल्द ही भारत के विभिन्न क्षेत्रों में ये फैल गया। अब यहाँ से हम लोग बढ़ेंगे धीरे-धीरे अपने बिहार की तरफ, क्योंकि हमें बताना है क्वेश्चंस में बिहार की क्या-क्या भूमिका रही, क्या योगदान रहा वो। तो इस स्वतंत्रता संग्राम में अन्य राज्यों क्षेत्रों के क्रांतिकारियों के साथ बिहार के क्रांतिकारियों ने भी भाग लिया था। तो जैसा कि आपको पता है कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति रही वो अलग-अलग, आ, जैसे कि राज्यों में लख-, अलग-अलग मतलब राज्यों में अलग-अलग क्षेत्रों में था। लखनऊ हो गया, इलाहाबाद हो गया, मतलब बहुत जगह पे था। तो उसी बीच यहाँ पे हमारा बिहार भी था। बिहार भी यहाँ पे काफ़ी, आ, जगहों पर इसका, आ, प्रभाव था। तो वो हम चीज़ों को इसमें देखने वाले हैं। तब यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि बिहार में विद्रोह का आरंभ किस तरह से हुआ। तो यहाँ पे देखिए बिहार में इस विद्रोह का आरंभ या फिर प्रारंभ 12 जून अठारह सत्तावन को देवघर जिला के रोहिणी गांव, जो कि वर्तमान में ये झारखंड राज्य में पड़ता है, यहाँ के सैनिकों के साथ संघर्ष के द्वारा शुरू हुआ। यहाँ पर सेना की बत्तीसवीं रेजिमेंट के तीन सैनिकों द्वारा मेजर नॉर्मन लेसी, ठीक है, नॉर्मन लेसी और एक अन्य अंग्रेजी अधिकारी की हत्या कर दी गई थी। इसके बावजूद भी यहाँ के जो मेजर थे मैकडोनाल्ड, मेजर मैकडोनाल्ड ने इस विद्रोह को दबा दिया और तीन विद्रोही जो थे जिनके कारण मृत्यु हुई थी, नॉर्मन लेसी और एक अन्य अंग्रेज अधिकारी की, उनको मृत्युदंड दी गई थी। लेकिन यहाँ तक ही सम, जो कि थमने वाला नहीं था ये विद्रोह। अब आगे ये हुआ कि विद्रोह की आग धीरे धीरे संपूर्ण बिहार में फैलने लगी। तीन जुलाई अठारह सत्तावन की बात है, तीन जुलाई अठारह सत्तावन बिहार में मेनली माना जाता है कि यहीं से स्टार्ट हुआ था। तीन जुलाई अठारह सत्तावन को पटना में अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष आरंभ हो गया। तब हुआ जब पटना में एक पुस्तक विक्रेता जिनका नाम है पीर अली ने अपने साथियों के साथ मिलकर के अफीम एजेंट लॉयल की हत्या कर दी थी, लॉयल की हत्या कर दी थी और बाद में इनको गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करने के पश्चात सात जुलाई अठारह सत्तावन को, सात जुलाई अठारह सत्तावन को पीर अली को फांसी दे दी गई। इस समय पटना के जो कमिश्नर थे विलियम टेलर थे, विलियम टेलर थे, ठीक है। तो यहाँ तक आपको इस तरह से लिखना है। अब बात करते हैं हम लोग पटना के आगे कहाँ कहाँ पर यह विद्रोह फैला। जैसे कि पटना में विद्रोह के बाद 25 जुलाई अठारह सत्तावन को दानापुर में तीन सैनिक टुकड़ियों ने विद्रोह कर दिया। अब आपको पता है कि हमने कल की वीडियो अगर आपने देखा होगा अठारह सत्तावन की क्रांति में वीर कुंवर सिंह की भूमिका, तो मैंने यहाँ से लेकर के स्टार्ट किया था और अच्छे तरीके से कि अब यहाँ पर जाकर के दानापुर में जब लोग जब सैनिक पहुँचे तब क्या-क्या चीज़ें हुई वीर कुंवर सिंह के साथ। तो हम लोग यहाँ पे जो कि स्पेशली वीर कुंवर सिंह पर बात नहीं करेंगे क्योंकि टॉपिक थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्योंकि हमें बात करना है मेनली बिहार पर फोकस करके, ना कि वीर कुंवर सिंह पर। तो हम लोग यहाँ पे वीर कुंवर सिंह के बारे में बताएंगे क्योंकि उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा, तो बताएंगे, लेकिन कम शब्दों में ही उनके बारे में बता करके आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे क्योंकि सिर्फ और सिर्फ उन्हीं पे फोकस नहीं करना है। तो चलिए यहाँ पे देखिए कि 26 जुलाई को वे जगदीशपुर के 80 वर्षीय कुंवर सिंह के कुशल नेतृत्व में, 80 वर्षीय कुंवर सिंह के कुशल नेतृत्व में अंग्रेजी सरकार को चुनौती का सामना करना पड़ा। यानी अंग्रेजों को इनके नेतृत्व में चूँकि काफ़ी अच्छा मतलब इनका प्रभाव रहा था, उनके साथ अंग्रेजों को संघर्ष करना पड़ा, चुनौती का सामना करना पड़ा। कुंवर सिंह के सहयोगी और उनके छोटे भाई अमर सिंह और उनके भतीजे हरकिशन सिंह एवं शाहाबाद के चार जमींदारों ने ब्रिटिश शासन के नाक में दम कर दिया था। यानी इन सभी लोगों ने मिलकर के ब्रिटिशों के नाक में अच्छे तरीके से दम कर रखा था। तो अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखिए अगर हम यहाँ पे लिखना होता वीर कुंवर सिंह के बारे में तो अब यहाँ से वीर कुंवर सिंह के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं, लेकिन फिलहाल हमें बढ़ना है बिहार के बारे में, ठीक है, ना कि वीर कुंवर सिंह पे स्पेशली बात करना है। तो वो हमने कल की वीडियो में बात कर ली है, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो चेकआउट कर लीजिएगा।
अमर सिंह ने कैमूर की पहाड़ियों में रहते हुए कंपनी की सेनाओं के विरुद्ध लंबे समय तक छापामार युद्ध करते हुए गया और सासाराम, गया और सासाराम के बीच संचार व्यवस्था को ठप कर दिया था। वीर कुंवर सिंह ने इस विद्रोह में हर तरह से अंग्रेजी सरकार को, यानी वीर कुंवर सिंह जो थे इस विद्रोह में हर तरह से अंग्रेजी सरकार को पछाड़ा था। कंपनी के अधिकारियों ने, ध्यान दीजिएगा कि कंपनी के अधिकारियों ने कुंवर सिंह की गतिविधियों को रोकने का हर तरह से संभव प्रयास किया, हर तरह से सोचा कि उनको रोका जाए, लेकिन हर बार उन्हें असफलता हाथ लगी, नाकामी हाथ लगी। तो ये यहाँ तक आप लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक चीज़ और भी इंक्लूड किया था वहाँ पर, अगर आपने कल की वीडियो देखी होगी वीर कुंवर सिंह वाली, तो उसमें भी ये लाइन हमने इंक्लूड किया था, क्योंकि इस लाइन को आप दोनों में इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि बात यहाँ पे वीर कुंवर सिंह की ही जा रही है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, आप इंक्लूड कर सकते हो। ब्रिटिश इतिहासकार होम्स ने कहा है कि इस युद्ध के समय कुंवर सिंह की उम्र 80 वर्ष की थी। अगर वे जवान होते तो शायद अंग्रेजों को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ही भारत को छोड़ना पड़ता। तो समझ सकते हैं ये लाइन काफ़ी इंप्रेसिव है, तो आप लोग इसको ज़रूर इंक्लूड करें, चाहे बिहार के योगदान की बात की जाए, चाहे वीर कुंवर सिंह की भूमिका की बात की जाए, दोनों में आप इस लाइन को इंक्लूड करेंगे। किसके रिस्पेक्ट में, तो ये कुंवर सिंह के रिस्पेक्ट में ये आपको इंक्लूड करना है। चलिए इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि कुंवर सिंह की जो मृत्यु हुई थी वो आपका 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को हो गया था। उनके आ, एक हाथ में गोली लगने के साथ उन्होंने अपने हाथ को काट दिया था। तो ये सब चीज़ हमने उस वीडियो में देखा था। तो उनकी मृत्यु के पश्चात उनके अनुयायी जो थे अमर सिंह और हरकिशन सिंह मैदान नहीं छोड़े, वो लोग डटे रहे और अंग्रेजों के साथ संघर्ष करते रहे। इस विद्रोह में हमें ये भी देखने को मिला है कि जहां एक तरफ कुछ जमींदार अपनी जान की बाजी लगा करके अंग्रेजों के साथ संघर्ष कर रहे थे, अंग्रेजों के साथ लोहा ले रहे थे, उसी बीच उसी दौरान हमने ये भी देखा कि दूसरी तरफ कुछ जमींदार ने अंग्रेजों के विरुद्ध यानी सॉरी अंग्रेजों के खिलाफ ये भी देखा कि दूसरी तरफ कुछ जमींदारों ने विद्रोह के दमन करने के उद्देश्य से कंपनी की सहायता की थी। यानी दोनों तरफ हमें देखने को मिल रहा था कि कुछ लोग जो कि क्रांतिकारियों का सहयोग भी कर रहे थे, तो कुछ जमींदार ऐसे भी थे जो कि अंग्रेजों की सहायता कर रहे थे। तो यहाँ पर एक चीज़ हमने ये देखा कि लेकिन इस बीच चौगाई के धनी प्र, एवं प्रभावशाली राजपूत, चौगाई यानी कि जो बक्सर का एक प्रखंड था चौगाई, चौगाई के धनी और प्रभावशाली राजपूत जमींदारों ने अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांतिकारियों का साथ दिया और तब जाकर के इस युद्ध में एक नया मोड़ आया। तो यहाँ तक आप इसको अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके आगे के जो भी कहानी थी, जो भी पॉइंट्स थे वो हम इंक्लूड करते हैं। अंग्रेजों के विरुद्ध यह विद्रोह बिहार के अन्य क्षेत्रों में भी काफ़ी व्यापक रहा। इस क्षेत्र यानी इस विद्रोह में बिहार के कई क्षेत्र पटना, आरा, छापरा, मुजफ्फरपुर आदि इस विद्रोह का संघर्ष कर रहे थे और यहाँ के जो क्रांतिकारी थे वो अंग्रेजों के साथ काफ़ी अच्छे तरीके से संघर्ष कर रहे थे।
इन सभी घटनाओं के अलावा जो विद्रोह गया में हुआ वह बिहार के योगदान को और बढ़ा देता है। यानी बिहार में जो ये विद्रोह चल रहा था उसी बीच एक गया में विद्रोह हुआ था जो कि इस योगदान को और भी बढ़ा देता है, बढ़ावा देता है। इस विद्रोह में हुआ ये था कि विद्रोही सैनिकों के साथ-साथ इसमें अप्रभावित ग्रामीणों ने भी भाग ले लिया था, इस वजह से ये काफ़ी महत्वपूर्ण और हो गया। और अंत में हम यहाँ पे ये लिखेंगे अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान अभूतपूर्व घटना थी जिसमें बिहार के लोगों की भागीदारी पूरे उत्साह के साथ देखी जा रही थी, देखा गया था। इस विद्रोह में बिहार के महत्वपूर्ण योगदान से समाज के विभिन्न वर्गों के बीच राष्ट्रीयता की भावना को बढ़ाया, राष्ट्रीयता की भावना को बढ़ाया था। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमने आंसर राइटिंग लिखा है करीब ये डेढ़ सौ से ज़्यादा है, सॉरी डेढ़ सौ बोल रहा हूँ, साढ़े चार सौ वर्ड से भी ज़्यादा है। आप इसको पीडीएफ के थ्रू पढ़ लीजिएगा और अपने वर्ड को काउंट कर लीजिएगा। अब देखिए इसमें चाहो तो आप और भी चीज़ों को इंक्लूड कर सकते थे या फिर इसमें से कुछ पार्ट्स को हटा करके अपने मन से और भी चीज़ों को जोड़ सकते थे, लेकिन हमें जहाँ तक सही लगा हमने इसमें इंक्लूड किया, जोड़ा। अब आपकी बारी है, आपको ये बताना है कि 38 में से आपको कितना देना चाहिए, यानी कि इस मार्क्स यानी इस क्वेश्चंस के लिए आप कितना हमें देंगे, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.